नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल के पूछे गए प्रश्न से। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी निम्न में से किस अनुच्छेद से संबंधित है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 43। यह है आज का प्रश्न। प्रश्न है कि खाड़ी सहयोग परिषद में निम्न में से कौन सा देश शामिल नहीं है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सऊदी अरब, ऑप्शन बी संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन सी बहरीन और option D Iraq. Comment section में आपके जवाब का हमें इंतजार रहेगा। अब हम शुरुआत करते हैं आज के एडिटोरियल से संबंधित इस वीडियो की, जो आधारित है द हिंदुस्तान टाइम्स में पब्लिश आज के आर्टिकल, जिसका शीर्षक है decoding India's latest diplomatic push in the West Asian theatre पर। और यह आर्टिकल जीएस पेपर टू में शामिल विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है भारत एवं खाड़ी देश संबंध। अगर हम खाड़ी देशों की बात करें तो इसके अंतर्गत शामिल देश हैं सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन, कतर, संयुक्त अरब अमीरात और ओमान। तो पिछले महीने नई दिल्ली के द्वारा खाड़ी देश के साथ संबंध मजबूत हो, इसके लिए कई महत्वपूर्ण कार्य किए गए। जैसे भारतीय थल सेनाध्यक्ष के द्वारा सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात की यात्रा करना और विदेश मंत्री के द्वारा पहले बहरीन और संयुक्त अरब अमीरात और बाद में कतर, ओमान और कुवैत की यात्रा करना। एक ऐसा भी समय था जब भारतीय राजनयिक को अगर खाड़ी क्षेत्र में नियुक्त किया जाता था तो उनका मजाक बनता था, क्योंकि उस समय के भारतीय राजनयिक के कार्यों को ज्यादातर भारतीय प्रवासी मजदूरों तक ही सीमित माना जाता था। परंतु आज का परिदृश्य एकदम उलट है। वह इसलिए क्योंकि आज भारत न केवल एशिया बल्कि वैश्विक आर्थिक और राजनीति का केंद्र है और यह संपूर्ण कोविड 19 संकट के दौरान दिख भी रहा है। जैसे अगर हम खाड़ी देशों के संदर्भ में बात करें तो भारत ने कुवैत को चिकित्सकीय टीम भेजी, साथ ही यूनाइटेड अरब अमीरात या संयुक्त अरब अमीरात को आपातकाल नर्स की भी व्यवस्था की और इसी दौरान भारत ने स्वास्थ्य कूटनीति पर वार्ता को भी जारी रखा। खाड़ी देश के साथ भारत का हालिया संबंध दो मोर्चों पर केंद्रित है। चलिए हम दोनों मोर्चों की बारी-बारी से बात करते हैं। पहले बात करते हैं पहले मोर्चे की।
तो अब यह तथ्य कि कोरोना वायरस से संबंधित टीके का विकास सकारात्मक दिशा की ओर है, तो इस सूचना के कारण वैश्विक अर्थव्यवस्था, वैश्विक वाणिज्य और वैश्विक प्रवास की स्थिति में सुधार प्रारंभ हो चुका है। अगर खाड़ी क्षेत्र की हम बात करें तो खाड़ी क्षेत्र सात मिलियन भारतीय श्रमिकों का घर है और इतनी बड़ी भारतीय जनसंख्या को मैनेज करना, इनका सही रूप से इनको प्रबंधित करना भारतीय सरकार का एक बहुत बड़ा कार्य है। आकलन के अनुसार इस वर्ष के मई महीने से तीन लाख भारतीय श्रमिक खाड़ी देश से वापस आए हैं। इसका क्या कारण है? कारण है कोरोना महामारी, जिसने वैश्विक स्तर पर न केवल अर्थव्यवस्था और व्यापार को बुरे तरीके से प्रभावित किया है, बल्कि इसके कारण बड़ी संख्या में लोगों को अपने रोजगार से हाथ धोना पड़ा है। हालांकि भारत में वापस आए इन श्रमिकों के पुनर्वास और उनके कौशल के बेहतर उपयोग की योजना भी बनाई गई, जैसे केरल सरकार की एनडीपीआरईएम स्कीम यानी non resident Keralites affairs department project for return emigrants scheme. इस योजना का उद्देश्य एनआरआई समुदाय को उसके प्रोफेशनल स्किल और उद्यमशीलता के आधार पर उनका पुनर्वास करना है, परंतु खाड़ी देश के साथ संबंध को सामान्य बनाए रखने की आवश्यकता है। क्यों? वह इसलिए क्योंकि इस क्षेत्र में न केवल लाखों भारतीय श्रमिक, चाहे वो कुशल हो या अकुशल हो, उनको रोजगार की प्राप्ति होती है, बल्कि यहां से प्रतिवर्ष 80 बिलियन डॉलर रेमिटेंस की प्राप्ति भी होती है। रेमिटेंस का यह प्रवाह भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है और रेमिटेंस का यह प्रवाह लगातार बना रहे, इसके लिए यह आवश्यक है कि खाड़ी देश में रोजगार के अवसरों की स्थिति जल्द से जल्द सामान्य हो। अब हम बात करते हैं दूसरे मोर्चे की। यह ज्यादा महत्वपूर्ण है, खासकर संयुक्त अरब अमीरात जैसे देशों के संदर्भ में, क्योंकि संयुक्त अरब अमीरात ने तेरह देशों के नागरिकों के वीजा को पुनः जारी करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। हालांकि यूएई की सरकार ने इसका कारण नहीं बताया है, परंतु इस निर्णय के पीछे का आधार सुरक्षा कारणों को माना जा रहा है और इन तेरह देशों में पाकिस्तान भी शामिल है। निजी तौर पर खाड़ी के अधिकारियों का यह कहना है कि भारतीय श्रमिकों को वरीयता प्रदान की जा रही है, जिसका कारण है भारतीय श्रमिकों की उच्च कुशलता और उनकी उच्च कार्य क्षमता। उसके अलावा गृह समाज से, मतलब ये कि जहां से भारतीय आते हैं वहां से दोनों आधारों पर, मतलब उग्रवाद और विचारधारा प्रदर्शन का निम्न खतरा है। साथ ही साथ भारतीय जो खाड़ी देश जाते हैं तो वे अपने आप को खाड़ी देशों के साथ आसानी से जोड़ लेते हैं, उसके साथ अपने संपर्कों को मजबूत बना लेते हैं। और इन सबसे अलग पश्चिम एशिया में भारतीय कूटनीति में जो तेजी देखी जा रही है वह तेजी उस समय आई है जब संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन और इजराइल के बीच अब्राहम समझौता हुआ है, जो पश्चिम एशिया क्षेत्र में भू राजनीतिक स्थिति को सामान्य करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। अगर हम अब्राहम समझौते की बात करें तो यह इजराइल और अरब देशों के बीच पिछले 26 वर्षों में पहला शांति समझौता है। इससे पहले वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इजराइल और जॉर्डन के बीच शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। अब्राहम समझौते के अंतर्गत यूएई और बहरीन द्वारा इजराइल में अपने दूतावास स्थापित करने के साथ-साथ स्वास्थ्य, पर्यटन, व्यापार में आपसी सहयोग को बढ़ावा देंगे और इजराइल वेस्ट बैंक की बस्तियों को इजराइल में जोड़ने की अपनी योजना को स्थगित कर देगा। अगर खाड़ी क्षेत्र में स्थिरता और संघर्ष की न्यूनतम स्थिति रहती है तो यह भारत के दोनों हित, भारत के आर्थिक हित और भारतीय बिखराव मतलब इंडियन डायस्पोरा, इन दोनों हितों के लिए एक टिकाऊ वातावरण का निर्माण करता है। हालांकि भारत का इजराइल, ईरान और सऊदी अरब के साथ संतुलित संबंध भारत की एक सफल वैदेशिक नीति है और भारत का खाड़ी देशों में पहुंच का आकर्षण भू राजनीतिक और भू आर्थिक वास्तविकता है। हालांकि कुछ निश्चित गतिरोध भी मौजूद हैं, जैसे खाड़ी देश के द्वारा भारतीय श्रमिकों को लेकर भारत सरकार की चिंता पर ध्यान न देना और कुछ खाड़ी देशों द्वारा भारत में अल्पसंख्यक अधिकारों के उल्लंघन पर चिंता व्यक्त करना। परंतु इन अल्पकालिक मुद्दों को दोनों पक्ष के द्वारा दीर्घकालिक हितों के लिए किनारा कर दिया गया है, ताकि भारत और खाड़ी देशों के बीच विकास को एक नई मजबूती मिल सके। तो इस प्रकार इस आर्टिकल के द्वारा हमने हालिया भारत और खाड़ी देशों के बीच संबंधों में किस प्रकार मजबूती आ रही है और इन संबंधों के क्या आयाम हैं उस पर चर्चा की। यह रहा इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न है कि भारतीय वैदेशिक नीति के संदर्भ में खाड़ी देशों के महत्व को रेखांकित करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.